नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu और आप देख रहे हैं Technical sonu tech चैनल। दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल आप सभी प्लम्बर के लिए, कस्टमर के लिए। इस वीडियो में आज मैं आपको मास्टर Bathroom में PVC S W R pipe को फिट करना सिखाऊंगा। मेरे केस में दोस्तों अभी यहाँ पे जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये मास्टर Bathroom दिखाई दे रहा है। इस मास्टर Bathroom में दोस्तों वाल हंग का पॉइंट आप कैसे बनाएंगे ये मैं आपको बताऊंगा। स्लोप कितना रखेंगे पाइप में ये मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद पानी को ड्रेन करने के लिए, Bathroom का जो वेस्टेज पानी उसको ड्रेन करने के लिए मल्टी फ्लोर ट्रैप लगाया जाएगा, उसको आप किस प्रकार फिट करेंगे। बहुत ही यूजफुल वीडियो होने वाला है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। अभी देखिए मास्टर Bathroom में खड़ा हूँ मैं। देखिए दो पाइप यहाँ पे आपको दिख रहा है। देखिए यहाँ पे दो पाइप दिख रहा है। यहाँ पे दोस्तों जो ये वाला पाइप है यानी कि राइट साइड वाला जो वाल के साइड में है, ये है अपना ड्रेनेज पाइपलाइन, यानी कि Bathroom का जो भी पानी होगा नहाने धोने के बाद वो इस पाइप के जरिए ड्रेन होगा। उसके बाद ये वाला जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये है अपना सॉइल बेस्ड लाइन यानी कि Toilet वाला पाइपलाइन। देखिए पॉइंट आपको कैसे बनाना है। यहाँ पे दोनों पाइपलाइन, यहाँ से इसको मैं बाहर निकाल दिया। बाहर भी दोस्तों ऊपर के लिए जाएगा क्योंकि ऊपर भी डाउन स्लैब वाला Bathroom है। यहाँ पे वालहंग का पॉइंट मैं बनाया हूँ। यहाँ पे देखिए वाई टी दिया, वाई टी दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे टोटल पैंतालीस लगाया मैं। नब्बे डिग्री का एल्बो आप नहीं यूज करेंगे, उसमें ब्लॉकेज आता है, चोकअप हो जाता है। देखिए यहाँ पे वाई टी दिया, यहाँ पे देखिए टोटल पैंतालीस है, एक पैंतालीस, दो पैंतालीस, फिर यहाँ पे टुकड़ा दिया, फिर यहाँ पे दो पैंतालीस। देखिए यहाँ पे इसको मैं अंदर किया, ठीक है। चार इंच का अगर वाल है तो उसमें भी वाल का पॉइंट बन जाता है। देखिए यहाँ पे ये नौ इंच का वाल है, इसको कट किया। उसके बाद यहाँ पे इस तरह से पॉइंट बना के मैं अभी रोका हूँ, पॉइंट बना नहीं है, ठीक है। देखिए कोई ज़रूरी नहीं है आपके पास वाल हंग डब्ल्यू सी ही होना चाहिए तभी आप ये वॉल माउंट कमोड का पॉइंट बनाएंगे। देखिए टाइल्स वाले सरफेस से आप इसको कम से कम सात इंच रखेंगे और मैक्सिमम नौ इंच भी आप रखेंगे। ये वाला हंग का जो पॉइंट है इसका, मेरे केस में अभी इसको मैं रोका हूँ क्योंकि फ्लोर लेवल मुझे नहीं मिला है। कोई भी काम करने के लिए फ्लोर लेवल आपको पहले पता होना चाहिए, फ्लोर लेवल आपको निकलवा लेना है, उसके बाद ही काम करना है, तभी जो है हाइट वगैरह आप प्रॉपर दे पाएंगे। अभी इसको मैं यहीं पर रोका हूँ, बाद में जब फ्लोर लेवल मुझे मिल जाएगा उसके हिसाब से मैं पॉइंट बनाया हूँ। तरीका आप देख लीजिए, इस तरह से पाइप फिटिंग करना है, जो भी काम करना है प्रॉपर तरीके से करना है ताकि जो है इन फ्यूचर इसमें किसी भी तरह का ब्लॉकेज ना आए और कस्टमर कंप्लेन ना कर पाए। प्रॉपर फिटिंग करना है, स्लोप वगैरह प्रॉपर देना है। मैं अभी आपको बताऊंगा किस तरह से स्लोप यहाँ पे देंगे। देखिए दोनों पाइपलाइन, ड्रेनेज वाला सॉइल वेस्ट लाइन इस तरह से आगे बढ़ रहा है। देखिए अब देखिए यहाँ पे किस तरह से फिटिंग हुआ है ये आप देखिए, ये देखिए देख रहे हैं ना किस तरह से यहाँ पे डिजाइन बना हुआ है। अभी यहाँ पे देखिए यहाँ पे वाई टी दिया, डायरेक्शन आपको उल्टा नहीं करना है। मेरा जो Bathroom है यही है, स्टार्टिंग पॉइंट मेरा यही है। पानी यहाँ से इस तरह से निकलता हुआ आगे बढ़ेगा, देखिए आगे बढ़ेगा। अब यहाँ पे वाई टी दिया, देखिए टी आपको नहीं यूज करना है, जहाँ पे ज़रूरत हो टी का वहाँ आप यूज करिए टी का, और जहाँ पे वाई टी की ज़रूरत हो वहाँ पे आप वाई टी यूज करेंगे। देखिए यहाँ पे वाई टी दिया, उसके बाद एक फोर्टी फाइव दिया, अब एक एल्बो लिया, उसके बाद ये देखिए ये मल्टी ट्रैप है, यहाँ पे एक सौ दस बाई सिक्सटी थ्री एम एम का, यानी कि एक सौ दस बाई तिरसठ एम एम का मल्टी फ्लोर ट्रैप लगाने का रीजन ये है। यहाँ पे नहानी ट्रैप भी हम लगा सकते हैं, लेकिन देखिए मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे वॉश बेसिन का पॉइंट देना है। वॉश बेसिन का जो पॉइंट है देखिए यहाँ पे है, और यहाँ पे जो पानी ड्रेन होगा ना वॉश बेसिन का, वो बॉटल ट्रैप के जरिए ड्रेन होगा। बॉटल ट्रैप मुझे लगाना है, यहाँ पे सवा इंच का पाइप आएगा, इसलिए यहाँ पे मैं दिया हूँ देखिए मल्टी फ्लोर ट्रैप, ठीक है। मल्टी फ्लोर ट्रैप में देखिए मल्टी कनेक्शन है, एक दो तीन और एक चार, ये मेन आउटलेट है और तीन बाकी यहाँ पे है। अलग अलग जगह पे यहाँ पे आप चालीस एम एम का पाइप ले जाके कनेक्ट कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे मल्टी फ्लोर ट्रैप लगाया गया है। अगर इस Bathroom में बॉटल ट्रैप मुझे नहीं देना होता तो फिर यहाँ पे मैं नहानी ट्रैप दे देता, ठीक है। देखिए इस तरह से फिटिंग हुआ है। अब यहाँ पे इस तरह से आया, एक एल्बो दिया, फोर्टी फाइव दिया, अब पानी यहाँ पे सीधा स्लिप कर जाएगा। ये वाई में जो है दो रूट जनरेट हो जाता है। एक तो दोस्तों देखिए ये सीधा आगे निकल रहा है, दूसरा रूट इसका ये है कि पानी यहाँ से निकल के ये सीधा यहाँ से स्लिप करता हुआ आगे बढ़ेगा। ये यहाँ से जब स्लिप करेगा ना तो सीधा पानी यहाँ पे आएगा तो काफ़ी तेज़ी से। और अगर टी होता है तो टी में चांस ये रहता है कि टी में पानी आगे भी बढ़ सकता है और पीछे भी बैक मार सकता है, इसलिए यहाँ पे वाई टी लगाइए, सबसे ज़्यादा बेटर होगा, बहुत बढ़िया रहेगा। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से दोनों पाइपलाइन इस तरह से आगे बढ़ रहा है। और ज़रूरी पॉइंट आप समझ लीजिए, देखिए मल्टी फ्लोर ट्रैप जब आप लगा रहे हो ना तो इसको नीचे नहीं लगाना है, यहाँ पे यहाँ पे लगा देंगे तो फिर इसको मल्टी फ्लोर ट्रैप को लगाने का कोई मतलब ही नहीं होगा। और ध्यान रहे इसमें मल्टी फ्लोर ट्रैप आप लगाएंगे, नहानी ट्रैप आप लगा सकते हैं, गलती से भी नब्बे डिग्री का एल्बो आपको नहीं लगाना है, क्योंकि उसमें पानी स्टोर नहीं होता है और पानी जब स्टोर नहीं होगा तो बाहर जो नाली है, नाली का पूरा स्मेल Bathroom में आएगा, Bathroom पूरा बदबू करेगा। तो वो बदबू को ख़त्म करने के लिए आप नहानी ट्रैप यूज कर सकते हैं, मल्टी फ्लोर ट्रैप आप यूज कर सकते हैं, या फिर किसी भी तरह का पी ट्रैप भी आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि उसमें पानी स्टोर होगा और जब पानी स्टोर होगा तो पानी को चीर के ऊपर स्मेल नहीं आएगा। बस इसीलिए यहाँ पे नहानी trap, P trap, multi trap लगाया जाता है। अब इस तरह से ये आगे निकल रहा है। अब इसका जो हाइट है देखिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसको मैं ऊपर ले लिया हूँ, ठीक है। Bathroom जो है मेरा ये डाउन स्लैब रहेगा, अदर फर्श से ये डाउन रहेगा थोड़ा सा। तो देखिए यहाँ पे इसको ऊपर करके लेना है, ऊपर करके लेना है ताकि जो है इसको क्लीन करने में दिक्कत ना हो। बाद में जब हम क्लीन करेंगे ना जाली को हटा के तो आसानी से क्लीन हो जाए, हाथ यहाँ तक पहुँचना चाहिए आसानी से, इसलिए इसको ऊपर करके लगाना आपको। डबल फोर्टी फाइव लगा के इसको आप ऊपर कर लेंगे, इस तरह से यहाँ पे फिट करेंगे। बाकी जो मेन पॉइंट है अपना ड्रेनेज वाला और सीवर वाला, और बाकी जो मेन आउटलेट है देखिए नीचे है यहाँ पे। अब दोनों पाइपलाइन, सॉइल वेस्ट लाइन और ड्रेनेज वाला आगे निकल रहा है। चलिए मैं दिखाता हूँ। ये देखिए Bathroom से निकल के अब ये आया यहाँ पे, ये जो है ये ड्रेसिंग वाला एरिया है। Bathroom के बगल में यहाँ पे ड्रेसिंग दिया गया है। ड्रेसिंग रूम से ये होता हुआ अब देखिए Bathroom से निकल के ड्रेसिंग वाले एरिया में आया। ये जो है ये ड्रेसिंग वाला एरिया है। अब यहाँ से दोनों पाइपलाइन इस तरह से निकल के ये आगे जा रहा है, ठीक है। गड्ढा वगैरह जब आप ये पिट बनाएंगे ना तो इसको ज़्यादा अप डाउन नहीं करना है, हिसाब से करना है। लेवल आपको ले लेना है पहले ही, उसके हिसाब से यहाँ पे गड्ढा को तैयार करना है। और गड्ढा तैयार करने के बाद यहाँ पे पी सी सी करेंगे नीचे। पी सी सी करने के बाद उसके बाद यहाँ पे पाइप को बिछाएंगे। मेरे केस में यहाँ पे पी सी सी नहीं हुआ है हम लोग, क्योंकि यहाँ पे जो मिट्टी है ना बहुत ज़्यादा ढीला है, बहुत ज़्यादा ढीला है। यहाँ पे अगर मैं पैर भी रख रहा हूँ तो ये मिट्टी दब रहा है, इसलिए पी सी सी यहाँ पे नहीं हुआ है।
तो अभी क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे ब्रिक्स डालेंगे, ब्रिक्स का टुकड़ा, उसके बाद यहाँ पे इसको डायरेक्ट यहाँ पे स्लैब में कवर करेंगे, यानी कि ढलाई करेंगे। यहाँ पे छोटा छोटा ब्रिक्स का टुकड़ा डाल के डायरेक्ट ढलाई होगा। और मैं आपको दिखाता हूँ बहुत ही यूजफुल तरीका जो प्लम्बर नहीं यूज करते हैं और बाद में कंप्लेन ये आता है कि पाइप जो है ये नीचे बैठ गया है। तो उसके लिए क्या करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ स्टार्टिंग से ही। देखिए ये ड्रेसिंग है, यहाँ से पाइप निकल जाएगा आगे। देखिए वापस Bathroom वाला एरिया मैं आपको दिखा रहा हूँ, पाइप जो है नीचे बैठे ना, उसके लिए देखिए मैं क्या किया हूँ। यहाँ पे देखिए ये सरिया दिख रहा है, यहाँ पे देखिए ये सरिया है ना, ये सरिया यहाँ पे होल करेंगे। ये जो बीम दिखाई दे रहा है, बीम में ड्रिल मशीन से होल करके उसके बाद इसको यहाँ अंदर पुश कर दिया जाएगा। अब ये जो पाइप है ना, देखिए इसके ऊपर इस तरह से पूरा हैंग हो जाएगा, कभी भी यहाँ पे नीचे बैठने का चांस ही नहीं है, ढलाई हो जाएगा। और ये फर्श बैठता भी है तो ये इस तरह से यहाँ पे हैंग हो जाएगा पाइप। देखिए Bathroom वाला एरिया ये दिख रहा है, Bathroom वाले एरिया से होता हुआ ये ड्रेसिंग रूम से होता हुआ ये आगे निकल रहा है। अब देखिए Bathroom वाला एरिया, ड्रेसिंग वाला एरिया मैं कवर किया। अब वहाँ से होते हुए ये पाइप सीधा देखिए यहाँ पे निकल रहा है। अभी जहाँ पे खड़ा हूँ मैं ये ओ टी एस वाला एरिया है। अब ओ टी एस में वहाँ पे आप देख सकते हैं, वहाँ पे एक वॉश मशीन का पॉइंट दिया, सॉरी वॉशिंग मशीन का पॉइंट है, वहाँ पे वॉशिंग मशीन आ सकता है इन the future, ठीक है। उसके लिए देखिए यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया है, किस तरह से दिया गया है देखिए, टी मैं नहीं यूज किया हूँ। इसी तरह से आपको भी करना है, अच्छा काम करना है। डायरेक्शन आपको उल्टा नहीं रखना है पानी का, क्योंकि पानी जो है मेरा यहाँ से इधर फ्लो होगा। देखिए पानी यहाँ से इस तरह से इधर फ्लो होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे वाई टी दिया, वाई टी में फोर्टी फाइव दिया। उसके बाद ये देखिए ये है नहानी ट्रैप, देख लिया ना आपने, मल्टी ट्रैप अलग होता है और नहानी ट्रैप अलग होता है। हालांकि काम जो है सेम दोनों का एक ही है। मल्टी ट्रैप में बस मल्टीपल कनेक्शन होता है, कहीं से आप पानी को ड्रेन करवा सकते हैं उसमें, ठीक है। दोनों pipeline, soil waste line, drainage वाला, अब इस तरह से आगे बढ़ रहा है ये देखिए। और जो देखिए यूजफुल तरीका है वो आप समझ लीजिए। देखिए पाइप को हम लोग रोकेंगे कैसे, देखिए यहाँ भी यहाँ भी चांस है ना फर्श बैठने का। तो देखिए यहाँ पे देखिए ये सरिया है, देखिए ये दिख रहा है ना, देखिए यहाँ पे इस तरह से यू बनाया गया है, यू बना के इस तरह से मोड़ दिया। अब होल करके इसको मैं अंदर यहाँ पे फिक्स करूंगा। इस साइड भी है, उसके बाद देखिए यहाँ पे इस साइड भी है। नौ नौ फीट पे, दस दस फीट पे मैं इसको लगा दिया हूँ ताकि जो है इसमें किसी भी तरह का चांस ना रहे बैठने का। ये देखिए इसको भी होल करके अंदर हम लोग हैंग कर देंगे। अगर फर्श बैठेगा भी तो ये पाइप पूरा हैंग हो जाएगा। चलिए अब इसके बगल में एक बॉक्स रूम दिखाई दे रहा है, बॉक्स रूम से होता हुआ आगे बढ़ेगा पाइप। ये देखिए बॉक्स रूम जो है वो ये दिखाई दे रहा है अपना। अब इसमें मैं आपको बताऊंगा दोस्तों चेम्बर आप कैसे बनाएंगे, क्योंकि देखिए मैं आपको बता दूं Bathroom वाले एरिया से मैं दिखा के आया हूँ, Bathroom वाला एरिया, उसके बाद ड्रेसिंग वाला, उसके बाद यहाँ पे ये ओ टी एस, ओ टी एस के बाद ये बॉक्स, ठीक है। बॉक्स में मेरा चेम्बर है। टोटल जो डिस्टेंस है यानी कि लंबाई वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए Bathroom के स्टार्टिंग पॉइंट से यहाँ तक जो है ये पैंतीस फीट है, पैंतीस फीट चौड़ा पूरा मकान बना हुआ है। चौड़ाई इसका पैंतीस फीट है और लंबाई इसका सत्तर फीट है, सत्तर फीट प्लस होगा।
तो वहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट पाइपलाइन मेरा बिल्कुल सीधा है, यहाँ पे आके एंड हो रहा है डायरेक्ट चेम्बर में। पाइपलाइन पूरा सीधा है। अगर कभी ब्लॉकेज आया, कुछ काम करना हुआ, पाइप को साफ करना हुआ, तो ये सीधा रहेगा, यहाँ पे सफाई हो जाएगा। इसलिए चेम्बर मेरा यहाँ पे आ रहा है। चेम्बर के बारे में आपको मैं बता रहा हूँ, देखिए ध्यान से समझिए, बारीकी से, बहुत ही यूजफुल यहाँ पे जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। देखिए चेम्बर आपको कैसे बनाना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फर्श को गड्ढा बना लेना है, यहाँ पे गड्ढा बना लेना है। अब इसमें क्या करेंगे, इसमें हम लोग ईंट का टुकड़ा डालेंगे, ब्रिक्स का टुकड़ा। देखिए नीचे यहाँ पे मिट्टी निकाला गया है, गड्ढा है, ठीक है। इस फर्श वगैरह इसका पहले ही आप दबा के मजबूत कर लेंगे या फिर पानी डाल के बैठा लेंगे अच्छी तरह से। अभी यहाँ पे ईंट का टुकड़ा डलेगा, उसके बाद यहाँ पे सरिया बनेगा सोलह बाई सोलह या फिर उन्नीस बाई उन्नीस का यहाँ पे सरिया का जाल बन के उसके बाद ढलाई होगा। उसके बाद इसके ऊपर चेम्बर का दीवार हम लोग उठाएंगे। और ज़रूरी पॉइंट समझिए, देखिए यहाँ पे एल्बो लगा के इसको मैं आगे लिया, हालांकि ये एल्बो किसी भी काम का नहीं है, बाद में इसको हम लोग काट के निकाल देंगे। कई लोग क्या करते हैं, यहाँ पे पाइप को पहले ही काट देंगे। पहले काटने से दिक्कत ये होता है, पाइप जो है अप डाउन हो सकता है, लेवल आपका ख़राब हो जाएगा चेम्बर का, ठीक है, पानी इधर बैक मार सकता है। इसलिए आपको क्या करना है, ये पाइप को ऐसे ही लगा रहने देना है। अब जब यहाँ पे ढलाई हो जाएगा पाइप, इतना हम लोग खुला रखेंगे, बाद में यहाँ पे काट के चेम्बर इसको हम लोग दीवार उठा लेंगे। और ये वाला जो है दोस्तों अपना Toilet वाला पाइपलाइन, देखिए ये वाला है अपना ड्रेनेज पाइपलाइन, Bathroom का नहाने धोने का पानी यहाँ से ड्रेन होगा। ये वाला जो दिख रहा है जहाँ पे टी लगा के खड़ा हुआ किया हूँ मैं, ये जो है अपना ये सॉइल वेस्ट लाइन Toilet वाला पाइपलाइन है। अब यहाँ पे इस पाइप को कट नहीं करना है, दोनों चेम्बर बनेगा। एक तो यहाँ पे बनेगा ड्रेनेज वाला चेम्बर, पानी वाला, उसका तो पाइप कटेगा, ठीक है, लेकिन ये जो है अपना सॉइल वेस्ट लाइन वाला Toilet वाला, इसका पाइप आपको नहीं काटना है। ये टी है, टी में पाइप लगा के ऊपर करेंगे हम लोग, ऊपर यहाँ पे इंड कैप लगेगा। इंड कैप के बाद जो चेम्बर होता है, चेम्बर का फनल लग जाएगा, चेम्बर का फनल लगेगा। पाइपलाइन पूरा सीधा है, आपने देखा है, Bathroom से होता हुआ ड्रेसिंग, ड्रेसिंग से होता हुआ ओ टी एस, ओ टी एस यहाँ पे बॉक्स में आ रहा है, बिल्कुल सीधा है। साफ करना हुआ तो ये जो टी है, टी के रास्ते हम लोग मशीन डालेंगे, मशीन होता है, वायर होता है, उसके बाद घुमा देंगे, पाइपलाइन पूरा साफ हो जाएगा। इसलिए इसको आपको काटना नहीं है। अगर इन केस ये सॉइल वेस्ट लाइन पाइप को अगर आप काटते हैं तो फिर स्मेल करेगा, आप स्मेल को रोक नहीं पाएंगे, ठीक है। इसलिए इस पाइप को काटना नहीं है। टी लगा के पॉइंट आप बनाइए, इंड कैप लगा दीजिए, उसके बाद कवर लगा दीजिए। इस तरह से पाइप फिटिंग करना है। अब यहाँ तक स्लोप आप समझ लीजिए, यहाँ तक स्लोप मैं कितना दिया हूँ और अभी मैं बताऊंगा कितना आपको देना है, टोटल स्लोप कितना देना है। Bathroom का स्टार्टिंग पॉइंट है, वहाँ से लेके यहाँ तक पैंतीस फीट है, ये चेम्बर तक, यहाँ तक जो स्लोप है दोस्तों, इसको मैं यहाँ पे तीन इंच में कवर कर दिया हूँ पूरा, तीन इंच स्लोप वहाँ पे आ रहा है। वहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट से बारह इंच से स्टार्ट हो रहा है, जो अपना ये डी पी सी है ना, ये बीम का जो डी पी सी है ये बारह इंच है और यहाँ पे पंद्रह इंच आएगा। ये देखिए अभी ये मेरा सोलह इंच आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे अभी यहाँ पे मिट्टी ढला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है ना, ये अपना डी पी सी मेरा सोलह इंच आ रहा है, बारह इंच वहाँ पे है और सोलह यहाँ पे आ रहा है। तो अभी क्या है, तो मैं तीन ही इंच बताया हूँ आपको, क्योंकि इसको हम लोग थोड़ा साफ करेंगे, ठीक है। तो तीन इंच ही स्लोप रखना है।
तो अगर पैंतीस फीट का पाइप है, वहाँ से यहाँ तक टोटल तीन इंच का स्लोप है। अब यहाँ से ये आगे बढ़ रहा है, अब यहाँ से लाइन सीधा सत्तर फीट आगे निकलेगा। आप लोग देखते रहिए। देखिए अब Bathroom वाला भी एरिया आपको मिलेगा, सीधा मैं आपको बताऊंगा उसमें फ्लोर माउंट कमोड का पॉइंट आप कैसे बनाएंगे, ठीक है, और भी बहुत जानकारी दूंगा। यहाँ से सीधा सत्तर फीट पाइप आगे निकल रहा है, आगे भी चेम्बर आएगा, मैं आपको बताऊंगा।